आ, मेरा तो ये व्यू एक कंसिस्टेंट रहा है इस साल के शुरू से कि निफ्टी आईटी में आपके पोर्टफोलियो का 25 से 30 परसेंट होना चाहिए और वो गिरावट में भी रहा है, तेज़ी में भी रहा है और इस बार भी जो गिरावट आई उसमें भी रहा है मेरा व्यू। मेरा थीसिस ये है कि अगले एक साल में निफ्टी आईटी शानदार आउट परफॉर्मेंस दिखाएगी और उसका कारण ये है कि गोल्डीलॉक्स वर्कआउट करेगा। यूएस में तीन परसेंट की ग्रोथ अगर इकोनॉमी की है जो पिछले जीडीपी के एस्टिमेट से निकल कर आया, अगर यूएस तीन परसेंट की जीडीपी ग्रोथ दिखाता है और एट द सेम टाइम अगर अगले एक साल में इंटरेस्ट रेट्स अगले एक से डेढ़ साल में दो परसेंट नीचे आते हैं, उससे बेटर कॉम्बिनेशन नहीं हो सकता आईटी स्टॉक्स के लिए। एक आपकी टॉप लाइन को हेल्प करता है और दूसरा आपके प्राइस अर्निंग्स को हेल्प करता है। तो अगर ईपीएस और पीई दोनों में इंप्रूवमेंट आएगा तो स्टॉक गिरेंगे कैसे? टीसीएस 10 तारीख को नंबर्स लेकर आ रही है, मतलब आई थिंक शायद अब, अब तक की रिसेंट मेमोरी में बहुत जल्दी मतलब नंबर्स लाने वाली ये डेट होगी। इन्फोसिस का पता नहीं मुझे क्या डेट आई है, अब सेवन डे ठीक है।
सेवनटीन्थ मैंने अभी सत्रह तारीख।
इन्फोसिस आई थिंक अपना कैलेंडर पहले डिसाइड कर लेता है इसके लिए, लेकिन मेरा ये मानना है और इन्फोसिस के पिछले क्वार्टर के नंबर्स बहुत शानदार थे, उनकी गाइडेंस बहुत शानदार थी। आई थिंक मेरा ये मानना है कि इस अर्निंग सीजन के एंड तक इन्फोसिस आपको 2000 के ऊपर दिखना चाहिए और टीसीएस में भी आपको ठीक ठाक रैली दिखनी चाहिए।